Hari Omm फ्रेंड्स, आज हम laddu gopal ji के लिए ग्रीन एंड वाइट कलर की ड्रेस बनाएँगे फ्रेंड्स। तो चलिए ड्रेस बनाना स्टार्ट करते हैं। जो मैं आज ड्रेस बना रही हूँ फ्रेंड्स, इसे आप मंडे एंड वेडनेसडे को कान्हा जी को पहना सकते हो, क्योंकि इसमें मैं वाइट और ग्रीन कलर का कॉम्बिनेशन कर रही हूँ और ये गोपाल जी को पहनी हुई बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए आज मैं आपको बहुत ही सिंपल है ड्रेस और बहुत ही सुंदर है। तो चलिए ड्रेस बनाना स्टार्ट करते हैं। ड्रेस बनाने के लिए यहाँ पर मैंने फ्रेंड्स ये देखिए बेस बना कर रखा हुआ है और जो मैं ड्रेस बना रही हूँ वो मैं पाँच नंबर के laddu gopal ji के लिए बना रही हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, पाँच नंबर के laddu gopal ji के लिए हमने यहाँ पर बेस की जो डायमीटर लिया है वो हमने यहाँ से देखिए आठ इंच लिया हुआ है, क्योंकि इसके साइडों में हम पत्तियाँ लगाएँगे तो इसलिए मैंने इसको कुछ कम कट किया है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आप चार नंबर के लिए बना रहे हैं तो सात इंच कट कर लें। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से आप सर्कल का डायमीटर कट कर लें और इस तरह से बेस बना लें। अगर आपको बेस बनाने की वीडियो का वीडियो देखनी है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहां जाकर इसे चेक कर सकते हैं। तो चलिए इस प्रकार मैंने ओपनिंग पार्ट कट कर रखा है। देखिए कमर हमने बिल्कुल थोड़ी सी कम कट की है, ये देखिए मैंने ये सवा इंच के करीब ही कट की हुई है। तो चलिए अब हम इसमें पेटल्स लगाएंगे सबसे पहले। तो देखिए यहाँ पर मैंने कुछ पेटल्स इस तरह से बना कर रखी हुई हैं, ठीक है, और कुछ हम, हम बना लेते हैं। तो इस पेटल्स को बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक पीस को कट किया है। ये मैंने आप साटन का कपड़ा लिया हुआ है फ्रेंड्स, आप चाहे नेट का भी ले सकते हैं, शंटून का भी ले सकते हैं, और या आप इसमें नेट, शंटून और कोई भी आपके पास अदर ग्रीन प्लेन कपड़ा हो उसके आप इस तरह से पेटल्स बनाकर लगा सकते हैं। ठीक है, ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने साढ़े तीन बाय साढ़े तीन का एक पीस कट कर लिया है। इसे हमें इस तरह से फोल्ड करना है, फिर इस तरह से फोल्ड करना है। ठीक है फ्रेंड्स, और अब हम इसको यहाँ से फोल्ड करेंगे और फिर इधर से फोल्ड करेंगे। इस तरह से इसको फोल्ड करते हुए यहाँ पर सिलाई चला लेंगे और इस तरह से ये लेस बना लेंगे। ये देखिए मैंने पूरी इस तरह से ये लेस को बनाया हुआ है सील के। एक ही बार में मैं सिलती गई हूँ और मैंने इसके एक्स्ट्रा कपड़े को भी कट नहीं किया। सिलाई लगाकर कट करेंगे क्योंकि ये साटन के कपड़े हैं, कपड़ा है तो इसके थ्रेड ज़्यादा निकलते हैं, इसलिए मैंने इसको अभी कट नहीं किया। जब हम बेस पे लगा लेंगे फिर इसे कट करेंगे। ठीक है, तो चलिए अभी हम इसको बेस पे लगा लेते हैं। तो बेस में लगाने के लिए हम इसको ये देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे, इस तरह से लगाना।
आप चाहें तो यहाँ पर पहले एक आप वाइट कलर की पट्टी भी लगा सकते हैं यहाँ पर, या आप लेस लगा कर भी इसे कवर कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसमें सिलाई लगाई है, तो मैं इसे जब नेट लगाऊँगी उसी के साथ ही कवर कर लूँगी, तो इसलिए मैंने यहाँ पर अभी कुछ नहीं लगाया। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये देखिए आप भी मेरी तरह यहाँ से नेट से कवर कर सकते हैं। ये देखिए अब हमने बिल्कुल यहाँ किनारे किनारे पर इस पेटल्स को रखना है इस तरह से, बिल्कुल किनारे पे हमने एक सिलाई लगाते जाना है और इन पेटल्स को पूरे घेरे के राउंड में लगा लेंगे। तो चलिए इसे लगा लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने घेरे में पूरा अपना इस पेटल को लगा लिया है और यहाँ पर आने के बाद अब हमने जो यहाँ से सुई है बिल्कुल इसके साथ ले आनी है, उठाकर बाहर नहीं निकालनी। ठीक है, ये देखिए यहाँ से हम इसको यहाँ तक सिलाई लगा लेंगे। ठीक है, ये देखिए इस तरह से अब घुमाते हुए पूरे सर्कल में इसी जो हमारी ये पेटल्स की हैं इनको सीधा करते हुए इसके ऊपर एक सिलाई चला लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से मैं इसके पूरे राउंड में सिलाई लगा लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से दो सिलाई लगाने के बाद अब हमारा जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कैंची से कट कर लेंगे। तो चलिए मैं इसे कट कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इतना करने के बाद अब हमने क्या करना है, यह इसके अंदर नेट लगाएंगे। तो यहाँ पर हम नेट का जो पीस कट करना है वो हमने जो हमारा ये यहाँ से लेकर यहाँ तक स्पेस आएगा उसको हम इस तरह से, ये देखिए ये हमारा तीन इंच आ रहा है। ठीक है, तो इस तरह से आप तीन इंच नेट को कट कर लें अगर आप सिंगल लेयर में लगाना चाहते हैं। ठीक है, अगर आप इसको डबल लेयर में लगाना चाहते हैं नेट तो आप उसे थ्री इंच का डबल कर लें, सिक्स इंच ले लें। तो मैं यहाँ पर सिंगल लेयर की लगा रही हूँ नेट को। तो ये देखिए ये मैंने नेट की पूरी अरज की दो पट्टियाँ को कट कर लेना है आपने इस तरह से। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने ये नेट कट कर रखी है और इसे मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा कट किया है, देखिए हल्का सा, ताकि जब हम प्लेट्स डालेंगे तो थोड़ा सा ये हो, इसको फिर हम यहाँ से कट करके बराबर कर लेंगे। थोड़ा हम यहाँ पे प्लेट्स बनाते हैं तो ऊपर नीचे हो जाता है, तो मैंने इतना सा इसको इस स्पेस से थोड़ा सा एक्स्ट्रा इस नेट को कट कर लिया है। तो चलिए अब इस नेट को लगाना बताती हूँ मैं किस तरह से लगाना है। सबसे पहले हम नेट को इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड कर कर यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर ये देखिए इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। अब हमने इस राउंड में इस तरह से प्लेट्स को बनाते हुए लगाते जाना है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आप फर्स्ट टाइम ड्रेस बनाना सीख रहे हैं तो प्लीज़ आप इस तरह से मत लगाएं। आप क्या करें, नेट की पट्टी पर सबसे पहले प्लेट्स बना लें।
इस तरह से एक दूसरे के ऊपर चढ़ाते हुए इस पट्टी की फ्रील बना लें आप। उसे आपको इसे ऊपर लगाना आसानी लगेगी। तो मुझे यहाँ पर इसी तरह से लगाने की आदत पड़ गई है तो मैं इसी तरह से ही लगाती हूँ। तो आप अगर फर्स्ट टाइम लगा रहे हैं तो पहले प्लेट्स बना लें सभी पर तो फिर आप इस सर्कल को कवर करें नेट लगाकर। तो चलिए मैं इतना काम कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, नेट लगाकर हमारा ये सर्कल कुछ इस तरह से लगेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस नेट ने हमारी पेटल्स को थोड़ा सा कवर कर लिया है, तो इन्हें हम थोड़ा सा बारीक बारीक कट कर लेंगे। तो ये देखिए, आप यहाँ से कट करना स्टार्ट करें। ये देखिए जो हमारा मेन जहाँ से हमने स्टार्ट किया था लगाना, तो इसको हम थोड़ा थोड़ा यहाँ से कट कर लेंगे। हमने इतना कट करना है जहाँ पर हमारी ये पेटल्स हैं। तो ये देखिए इस तरह से, यह देखिए यहाँ पर ही हमारी इतनी आनी चाहिए। बाकी एक्स्ट्रा नेट को हम इस तरह से कट कर लेंगे, जैसे ही मैं इस तरह से कट कर रही हूँ रख कर। तो इसी तरह से आप पूरे सर्कल में इस नेट को कट कर लें। तो चलिए मैं इतना कर लेती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने घेरा लगा लिया है और अब हमने इसके बीच में इस तरह से रेब कट करके लगानी है। तो रेब कट का लगाने के लिए यहाँ पर इसे हम उल्टा करेंगे इस तरह से, और ये हमने रेब कटिंग की हुई है। देखिए ये थोड़ी पट्टी खींच जाती है। <coughs> चौरस पीस को हम इस तरह से तिरछा कट करते हैं, वो उस पट्टी को हम तिरछी पट्टी कहते हैं। तो इसी तरह से मैंने ये पट्टी को कट किया हुआ है। तो चलिए अब इसे हम लगा लेते हैं इसके साथ। तो देखिए यहाँ पर हमने इस तरह से इसको राउंड में लगाते जाना है, ठीक है। तो इस तरह से मैं चारों तरफ इस रेब पट्टी को लगा लेती हूँ उल्टी तरफ से।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टी तरफ से मैंने रेब पट्टी को लगा लिया है और दोनों तरफ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ दिया है, ताकि अब हम इसे ऊपर से जब फोल्ड करेंगे तो इसे हम साइडों से फोल्ड कर लेंगे। तो चलिए इस तरह से पट्टी को बाहर ले आए और अब हमने एक लेनी है डोरी जो इसके अंदर हम डालेंगे। तो चलिए मैं डोरी ले लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हमने पट्टी को ये देखिए इस तरह से फोल्ड करना है। ये देखिए हमारी इस तरह से आ रही है ना, तो इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ पर डोरी को रख लेंगे, ठीक है। और ये देखिए इसको हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और अब हम यहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए इस तरह से डोरी को अंदर करते जाएंगे और इसके ऊपर अब हम सिलाई लगा देंगे। तो चलिए इसे सिलाई लगाकर आपको दिखाते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ही हमारी सिंपल ड्रेस बनकर रेडी हो गई है और अब हम इसको थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, डेकोरेट करने के लिए यहाँ पर मैंने कुछ पर्ल्स ले रखे हैं, इस तरह के पर्ल्स हैं ये। इसे आप सुई धागे से भी लगा सकते हो और चाहे इसे पेस्ट करके भी लगा सकते हो। तो अभी मैं इसे पेस्ट कर लूँगी और इसके देखिए यहाँ पर हल्का सा हमने इसको ज़्यादा मतलब कि अच्छ सिंपल लुक देनी है हमने ड्रेस को। तो इस तरह के पैचेस मैं यहाँ पर इसके चारों तरफ एक एक करके लगा दूँगी। ये देखिए, ये आप सुई धागे से भी लगा सकते हैं और चाहे तो हॉट ग्लू से भी लगा सकते हैं। ये पैचेस मैंने ये देखिए इस तरह का ये आता है, इसमें से लिए हैं। तो इसमें से आप इसको कट करके इसमें से लगा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह के पैचेस और इस तरह के पर्ल्स ड्रेस पर लगा लेते हैं और उसके बाद मैं आपको चोली बनाकर बताती हूँ और चोली बनाकर आपको गोपाल जी को ये ड्रेस पहनाकर भी दिखाती हूँ कि किस तरह से लग रही है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने ड्रेस को डेकोरेट कर लिया है पर्ल्स लगा के और इस तरह के ये स्टोन पैच लगा के। तो चलिए अब हम इसकी चोली बना लेते हैं जल्दी से। तो देखिए फ्रेंड्स, चोली बनाने के लिए हमने साटन के दो प्लेन कपड़े कट कर लिए हैं और इसके साथ मैंने आरकंडी भी कट कर ली है। अगर आप आपके पास आरकंडी ना हो तो इसकी जगह आप कॉटन का कपड़ा भी लगा सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसकी लंबाई ली है पाँच इंच, ठीक है। और आरकंडी ये देखिए ये डेढ़ इंच इस तरह से चौड़ी है और नीचे वाली हमने थोड़ी सी एक्स्ट्रा ले लेनी है, बाकी बाद में हम जब सिलाई लगा लेंगे तो उसके साथ कटिंग कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से इन दोनों पीसेस को रख लेना है और सबसे पहले हम ऊपर से एक सिलाई लगाएंगे। ऊपर से सिलाई लगाने के बाद उसके बाद जब ये हम, जो हमारी ये इस तरह की कटिंग हो रही है उस शेप में हम सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए इस सिलाई को लगा लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको सेंटर से इस तरह से थोड़ा-थोड़ा कट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ से एक छोटा सा कट दे देंगे। देखिए सिलाई से पहले पहले हमने कट देना है ताकि जब हम इसे सीधा करें तो ये आसानी से हो जाए। तो इस तरह से इसको सीधा करके अब हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से इसको आप सीधा करके अंगूठे से, ये देखिए इस तरह से इसको आप सीधा कर लें, ठीक है। और अब हमारी जो ये वाली सिलाई है इस आरकंडी के ऊपर ऊपर हम एक सिलाई लगा लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे और साइड से हम इसमें टिश्यू लेस लगा लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये सिलाई लगाकर हमारा इस तरह से तैयार हो गया है। अब जहाँ से हमने सिलाई लगाई थी वो हमारी बैक साइड हो जाएगी और जहाँ से यहाँ ओपन है इसी तरह से हम बांधने के लिए पट्टी लगाएंगे। और सबसे पहले हम इसमें इसको इस तरह से बराबर रखते हुए यहाँ पर एक तिरछी सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। तो चलिए मैं इसमें तिरछी सिलाई लगाकर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, बीच में से मैंने यहाँ पर तिरछी रेप की सिलाई लगाकर उसको देखिए अब मैंने यहाँ पर भी सिलाई लगा दी है इस तरह से। और अब मैं इसको इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा दूँगी और ये हमारी चोली बन जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको गोपाल जी को पहना के दिखा रही हूँ कि ये ड्रेस हमने किस तरह से पहनानी है। ये देखिए इस तरह से अब हम रखेंगे और यहाँ से और यहाँ से इस तरह से निकाल लेंगे और पीछे से इसे हम इस तरह से बंद कर देंगे, ठीक है। ये देखिए पीछे से हम इस पट्टी को अच्छी तरह से सेट कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे ड्रेस की गोपाल जी की पहनने के बाद ये लुक आई है। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं गोपाल जी। सिंपल और सोबर ड्रेस बनाई है बिना लेस के हमने। देखिए कितनी प्यारी लग रही है। I hope कि आप भी अपने गोपाल जी के लिए इस तरह की ड्रेस ज़रूर ट्राई करेंगे। Thank you for watching. Radhe Krishna.